नमस्कार दोस्तों स्वागते हैं आपका इस चैनल को पूरा देखिए कोई भी आपका फीडबैक है कोई सजेसिंग है तुरंद वीडियो में कमेंट करके जरूर पता हिए अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के ल अगला वीडियो यहां पर देख लेंगे आपसे पूछा गया क्वेशन में कि जिसे आपके घरों में पुताई होती है तो सफेदी की गई दिवारें तीन-चार दिनों के बाद इसमें से क्या बनने के कारण चमकदार दिखाई देने लगती है तो जैसे आप तो तमाम तरह के पेंट आगए लेकिन पहले जो चूँने से खास करके पुताई की जाती थी दिवालों की तो उसमें क्या होता है देखे केल केंगे हैं कैलृषियम हीडर ओकोसाइड होता है चिको उसकी पुताई हमने दिवाल पे की तो दिरह धेर वो क्या होता है की दिवाल के उपर एक पतली कोटिंग Sonra कार्बोनेट की एक डेपलप हो जाती है क्यों होती है कि जो केल्चियम हीडरोग साइड था वो रियाक् कार्बन डायोक्साइड से ठीक है और इसके मादियम से कैलशियम कार्बोनेट बनता है जो कि उसको एक चमकीला रंग प्रदान करता है ठीक है तो जैसे आपने देखा होगा कि दिवाली के टाइम पर जैसे हम लोग अपने घरों में पुताई करते हैं तो जिस दिन के आधार पर भारत सरकार का कौन सा विभाग नियूंतम समर्थन मूल लिया तो फसलों के लिए जो MSP है इशू की जाती है क्रॉपिंग सीजन से पहले इसको डेकलियर करने वाला जो हमारा विभाग है भारत सरकार का रिशी और सहकारिता विभाग विकल्प B इसमें से देखें गेहों की खेती के लिए किस परकार के उर्वरक का उप्योग किया जाता है तो ऐसे उर्वरक जो nitrogen प्रवाइड कर सके है nitrogen based fertilizer मुखरूप से गेहों की फसल में इस्तिमाल किया जाते है next है किस प्रक्रिया के द्वारा साबून द्वारा grease को हटाया जाता है ठीक है तो जैसे कई बार आपका यह हो जाता है जिसे मान लीजे कोई आप vehicle चला रहे हैं ठीक है तो साबून के और उस grease के मध्य जो है रियक्शन होता है उसको emulsification कहते है ठीक है पायसी करण तो यहां पर सी विकल्प को चुनेंगे इसके माध्यम से इसको अटाया जाता है भारती सम्विदान के अनुच्छे 280 के इंतरगत वित आयोक का रावधान किया गया है इसको भी ध्यान रखना है और अभी 15 वित्तायोक के सिफारिश चल रही है तो वही पूछा गया है कि 15 वित्तायोक गटन भारत के राश्टरपत के द्वारा किस इतने वर्ष की अवधी के लिए किया गया था ठीक है तो इसमें मुखिरूप से देखेंगे तो ब्यूटेन और प्रोपेन है न यह दो चीजों से मिल करके बना होता है ब्यूटेन यहां पे मिल रहा है इसको चुनेंगे और जैसे लपीजी सिलेंडर से कई बार गैस का रिसाव होने लगता है न तो उस रिसाव का पता हमें आटा की गत्विदिया होते ना इसमें देखा होगा आपनेसी समुद्र हैं पानी की लेरों इहाँ काफी उठावाता है तो यह कौओन सा नियम इस गट्ना के बारे में बताता है यह लॉड ऑफ n exploration इसमें से कौन सा एक उतक है यानि कि टिशू है जो हमारे शरीर में एक सुरक्षात्मक उतक का काम करता है तो बॉडी में बॉडी के एक प्रोटेक्टिव टिशू के रूप में हमारा उपकला उतक जो है ओप्शन C में ये कारी करता है अगला है निर्वाचक नामावली का दूसरा नाम क्या है तो वोट डालने के पहले आप देखते हैं कि एक लिस्ट होती है जिसमें सबके नाम लिखे होता है तो ऑफिशल नेम इलक्टोरल रोल होता है आम बोलचाल की भाशा है में उसको वोटर से लिस्ट भी खा जाता है उस क्रिया का चैन कीजिए जो मानव शरीर से पसीने के वाशपी करण से संबंदित है तो जैसे अभी करणियों के मौसम और मौंसून के मौसम है तो पसीना होता है फिर पसीना हमारा क्या होता है वाशपी करण भी होता है कुछ एट्मोस्टेर में तो एंडोधर्मिक है न option सिल लौशमा शोशक क्रिया इसमें से कौन सा युग मा हमारा सुमेलित नहीं है हाटरी कल्चर जिसमें फोलो की खेती की जाती है उसको कहते हैं सेरी कल्चर यानि रेशम केट का पालन ठीक है और एपिकल्चर जिसमें मदमक्की पालन तो तीनों ही सही हैं ठीक है इनके नाम ध्यान रखीगा यहाँ पर जो भी सब्जी हैं हमारे पास लिखी हुई हैं उसमें विटामिन C सरवादिक मात्रा में किसमें पाय जाता है तो खास करके खटे फलो में और जैसे यह मिर्च हो गया तो मिर्च में इन में सबसे ज़्यादा हमें विटामिन C मिलेगा अप्षिडेंट बेसिकली होता है न विटामिन C तो मिर्च खाने से भी अप्षिडेंट मिलता है आपको सबसे ज़्यादा तो इसको ध्यान रखेंगे इन में से कौन सा option जो है जंतु कोशिका में अनुपस्तित होता है ठीक है तो जैसे plant cell और animal cell तो जैसे हम मानव किसमें आते हैं animal cell के examples में तो पौधे में और animal cell में देखेंगे तो animal cell में क्या होता है कि cellulose की cell wall नहीं होती ठीक है हमारी जो कोशिकाएं होती है उसमें cell wall की उन्पस्तिती होती है animal cell में इसको ध्यान रखेंगे बागी के जो दो विकल्प हैं ये सब पाए जाते है इसमें से किस तत्तो की कमी से मानव शरीर का विकास दिमा हो जाता है तो human body का growth जो रुखता है protein की कमी से रुखता है इसलिए कहा जाता है कि protein वगएरे ज़्यादा खईए तो जैसे दाल वगएरे हो गया इसलिए इन सब को अपने diet में हम लोग include करते है इसमें कौन सा तत्तो बायो fertilizer के रूप में इस्तिमाल होता है या उसका सुरोथ है तो जैव उर्रक होता है अजोला मानव शरीर में protein का पाचन किस अंग में शुरू होता है तो protein का digestion स्टार्ट होता है इसमें देखें मानव शरीर के जो निमनलिखित अंग है कौन सा उसमें सबसे मजबूत होता है तो हमारे जो दात होते हैं तो जो outer part of white color का देख रहे हैं इसको बोलते हैं enamel ये सबसे जो है यहाँ पर मजबूत पाइट होता है मानव लार जो हमारे आपके मुह में लार बनती है इसमें से किसके पाचन में मदद करती है तो हमारा जो लार है saliva उसमें एक enzyme पाया जाता है amylase जो की स्टार्च जो होता है जो हमें खादे पतार्थ उससे प्राप्त होता है इसको breakdown करने में मतलब कि digest करने में help करता है इसको basically क्या होता है स्टार्च को breakdown करता है simple छोटे particle कह लीजे और convert करता है उसको sugar में फिर वो absorb होती हमारे body में next है जब कोई विक्ति किसी सूचना को संसाधित कर रहा होता है तो उसके मस्तिस्क में कौन सी मानसिक गतिविदी जनरल डायर के प्रशाशन के दोरान भारत में कौन सा कानून लागू किया गया था तो यहाँ पे लगाया गया था जो है martial law ठिक ये लगबग 1929 के आसपास की घटना है इसमें होता गया था कि martial law में दो से ज़्यादा लोग एक स्थान पे अगला है एक अलग आयोग के रूप में राष्ट्री अनुसूचित जन जाती आयोग किस वर्ष से अस्तित में आया तो पहले जो नैशनल कमिशन फॉर शेडियूल कास्ट और शेडियूल ट्राइब ये दोनों एक ही में थे ठीक है इनको अलग किया गया और उसके माध्यम से जो अनुसूचित जन जाती आयोग है ये बना हमारा 2004 में नेक्स्ट है दुरूप का तशेशी एक प्रकार का उत्सव है इसका नाम देखेंगे थोड़ा सा सिक्किम में मनाया जाता है में खिरूप से और ये समंदी थे गौतम बुद्ध से बुद्धिज में का एक फिस्टिवल होता है उस नदी को चुनना है जिसका उदगम महाराष्ट्रा में त्रैंबेकेश्वर एक जगे है यहां से होता है ठीक तो ये है हमारी गुदावरी रिवर हमारे देश का जो सेंट्रल बैंक है रिजर्ब बैंक आफ इंडिया तो इसी ने ही अपरेल 1947 तक इनमें से किस देश के लिए केंदरी बैंक के रूप में भी कारिकिया तो देखिए RBI हमारा बना कब था ये जानिएगा 1935 में ठीक है अपरेल 1935 से और उसमें क्या था कि जो ये वर्तमान म्यानमार है उसको पहले बर्मा के नाम से जानते होते तो ये भी भारत का अंग होता था तो यहाँ पे बर्मा के सेंटरल बैंक के रूप में भी RBI ने 1947 अपरेल तक कारिकिया है भारती राज्यों पर अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए किसने प्रशाशन में सहायक संधी प्रडाली का सूतरपात किया तो यहाँ पे ब्रिटिश टाइम की रेड़ में लॉर्ड वेलेजली ने जो है सबसिड्री ऐलाइनस का एक कॉंसेट किया था अप्शन डी को चुनेंगे जो राज्य सबसिड्री लाइनस में आते थे तो उनको जो है यह ब्रिटिश फोर्स जो है उनको अपनी टरेटरी में उसको एकसेट करना पड़ता था और उनका ब्रिटिश आर्मी का जो मेंटेनस था वो भी उनको करना पड़ता था तो आइसक में परंपरागत भूमी मापन की काई क्या है जमीन को मापने की जो हमारे यहां जैसे एक ओफिशल आंकरों के इसाब से एकर को हम पड़ते हैं लेकिन जैसे उत्तर प्रदेश में हमारे यहां है तो यह बीगा है उसके टर्म में हम नाते हैं तो एक बीगा में जैसे कई पूरे भारत में कहा होती है उत्तर प्रदेश में इंडियन इंस्टेट्यूट ऑफ वेजीटेबल रिसर्च किस जिले में इस्तित है तो संस्थानों की सूची एक बार पढ़के जाईएगा जरूर आपसे कुछ ने कुछ पूछा जाएगा तो सब्जी जो शोद संस्थान है वरारसी में उत्तर प्रदेश के किस छेतर में अन्ना प्रथा उस छेतर की क्रिशी एवं वानिकी के विकास के लिए अभिशाब है तो यहाँ पर देखेंगे हमारा जो जासी ललित पूरिये सब वाला जो बुंदेल खंड का रीजन है छोड़ देते हैं खेतों में जंगलों में कहले लिजे तो वहां क्या होगा कि उनके द्वारा उस खेत का नुकसान होगा उसमें वो चर लेंगे या उसमें वो ज्यादा चलेंगे तो मिट्टी खराब होगी ठिक है तो वहाँ पर agricultural practices जो है उसको नुकसान होता है इस अन्नाप्रथा से तो अन्नाप्रथा आप जाने होंगे क्या है तो कहां होती है बुंदेल खंड में और इसके वज़े से जो वहाँ का करिश्य वामवानी की छेत्र है उसका विकास पर प्रभाव पड़ता है उत्रकदेश में सरवाधिक प्रतिशत कर्मचारी इसमें से किस छेत्र में नहीं हो जित है तो देखेंगे सबसे ज़्यादा employment अगर कोई sector हमारे यहां उत्रकदेश में कारे रथ है उसमें लोग तो agriculture है ठीक है सरकारी नोकरी भाई इतनी है नहीं इंडस्टीज हमारे यहां पे है नहीं इतनी तो maximum लोग खेती पे ही तो आश्रित है अगला है Indian Grassland and Fodder Research Institute एक चारा संस्थान है यह famous इसमें जहासी में उत्रकदेश के जहासी जिले है उत्रकदेश की प्रमकुतम तिलहनी फसल कौन है ठीक है तो पूरे उत्रकदेश में देखेंगे तो जो oil seed crop जिसका ज़्यादा सबसे production होता है तो यह सरसो पता राई उत्रकदेश का कौन सा जनपद दशेहरी आम का सरवोच उत्पादक है दशेहरी आम काफी popular है देखेंगे तो सबसे आदा जिसे यह मलिहाबाद वगएरा है लखनव में यह काफी popular है तो यह correct हो जाएगा हमारो अगला है निमनलिकित में से उत्रकदेश में किस फसल चक्र का छेत्रफल अधिक है तो हमारे यहां देखते हैं ना कि जैसे अब सबसे यहादा किसका production होता है गेहू और चावल का ठिक तो पूरे वर्च बर देखेंगे तो इनके ही area सबसे यहादा हमें cropping cycle में मिलेंगे अब reasoning के कुछ questions को देखेंगे है हमारे पास कुछ शब्दे लिखे हैं उसको अर्थ पूर करम में व्यवस्तित करना है तो किसी भी चीज का बीज ठीक है उसके बाद क्या होगा एक बीज से कूपल निकलती है ठीक है ऐसे छोटे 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 देखेंगे आपने parts sprout उसको बोलते हैं अंकुरन जैसे चना भी होते हैं रात को तो उसमें सुबह ऐसे white निकलता है वही अंकुरन होता है तो यह हो गया तो मतलब दो number फिर क्या आएगा हमारा नवांकुर है न तो जो और उससे बड़ा होता है पार्ट उसको नवांकुर से इडलिंग कहेंगे फिर आएगा हमारा क्या इससे पेड़ बनेगा ने सॉरी यह पौधा बनेगा यानि की तीन तो चार दो पांच तीन हमारा यह देखें बी बाला उत्तर बन जाएगा एक सिरीज है कॉश्चन मार्क के जगे पर क्या फिल होगा देखना है पहला नमबर है 136 ठीक है दूसरा है 204 तो 136 का आधा ठीक है वो 136 में ही आड़ करेंगे तो 204 आ जाएगा यह इस तरीके सिरीज बन रही है फिर 204 के आगे 306 है तो 204 का आधा 102 ठीक 102 को 204 में जोड़ तो 306 आ गया फिर इसी तरीके 306 का आधा कितना हो जाएगा 153 तो उसको एड़ करेंगे तो हमारा कितना अंसर आजएगा 469 अगला कॉश्चन है एक निशित कूट भाषा में कॉइन शब्द को 169 अटाइस लिखा जाता है मिंट को यह लिखा जाता है तो हीरो को क्या लिख आई का कोड हमारा होता 9 तो आई को भी उन्हों ऐसे लिख दिया है एन का कोड होता है हमारा 14 तो 14 दुनी 28 यानि कि पहला और आखरी पद जो है यह डबल हो रहा है ठिक वैसा ही मिंट में भी लॉजिक है तो हीरो के लिए हमारा कोड है यहाँ पर ऑप्शन बी में लिखें प्लीज उनको सॉल्व किया करिये एक निश्चित कूट भाषा में प्लांट के लिए यह कोड है तो लॉजिक इसमें क्या है बिसिकली ऑगला लेटर क्यो हो एक नो ने एजट लिए लिए है फिर अगला लेटर यहां पे यहां पर न है ठिक है तो प्लांट में तो यहां पर बेकलब इसमें हमारा उत्तरवन जाएगा एक सिरीज फिर से है A, B, Z, B, C, Y तो देखें यहाना पर लॉजिक एक तो यह वाला है कि अंतिम लेटर माइनस में हो रहा है Z, Y, X, W फिर क्या आएगा हमारा V, ठीक, तो दो आप्शन तो ऐसे कट गए, फिर आगे से देख लेते हैं कोड, है न, तो A, B, C, D, मतलब यह वाली सिरीज कंटीनीव चल लेगी, तो यहाँ पर E ही आएगा न, B के बाद C, C के बाद D, D के बाद E, तो E के बाद F तो E, F, V, यहाँ पर C विकल्प हमारा करिक्ट है उस विकल्प का यहाँ पर देखे, ब्लैंक को फिल करना है टोटल इस सिरीज में हमारे पास 20 लेटर्स है तो इसको यहाँ पर अरेंज कर लीजेगा कैटेग्राइज करके, और C विकल्प के हिसाब से इसमें भरेंगे तो यह एक लॉजिकल ओडर है सिलोगिजम का एक प्रशन है यहाँ पर तीन कथन है, दो निश्करश है इसको आप देख लीजे, हमने आपको पहले बता रखे इसको कैसे सॉल्व करना है, आप इसको सॉल्व करके एक बार देखेगा यहाँ पर हमारे जो है इसमें दोनों कंक्लूजन फॉल्व हो रहा है अब कुछ हिंदी के प्रश्णों को देखेंगे बाल चित्रण में कौन सा कवी श्रेष्ट है तो बेसिकली जो सूर्दास थे हमारे श्रेकरिष्ण के बाल रूप से बहुत परभावित थे और उसी क्रम में इन्हें बाल चित्रण में सबसे उत्करिष्ट माना गया है तो बेकलब हम बी को चुनेंगे यहाँ पर हमारे पास जो शब्द लिखे हैं उसमें से एक वचन मताना है आसू, दर्शन और बाल ये सब बहु वचन है सामगरी हमारी एक वचन होती है अगला शब्द हमारे पास है मनोहर इसमें कौन सी संदी है तो इसका संदी विच्छेत होता है क्या मना और हर ठीक है, तो ये विसर्ग संदी हो जाएगी अगला शब्द है सद्भावना इसमें कौन सी संदी है ठिक तो ये होता है सत्धन भावना ठिक तो व्यांजन संदी इसमें चुनेगे हैं जितने भी संदियां हम देख रहे हैं समास ठिक है या रस ठिक इनके बारे में प्लीज एक बार रिवाइस कर लीजे एक्जाम बेहत मस्दीख है और है न असी लापरवाई से काम नहीं ठिक है अगला शब्द है नर्ट था नारी में कौन सा समास है ठिक तो यहाँ पे जिसे नर और नारी में क्या हू रहा है दोनों हमारे जो पद हैं वो प्रतान है ठिक तो इस प्रकार के हमारे जो युग में शब्द होते हैं कहले जे दौर्ण समास होता इसम earthly से माता पिता नर नारी है न तो यहां पर यह इसका example हो जाएगा अगला देखें हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है ठीक है वरतमान हिंदी जो आप बोलते हैं ठीक तो यहां पर भारूपी जो हमारा एक एक के टेगरी बनी है ठीक तो यह देखेंगे विश्व का सबसे लगबग बड़ा भाषा परिवार माना जाता है इसमें हिंद, यूर्पि, यह चाहें तो डिटेल में पढ़ सकते हैं अब इसमें हमको जाती बाचक संग्या बताना है ठीक तो एक ही जो है शट्द से उस बहुत होता है तो उसमें हाब जाती बाचक संग्या कह सकते हैं तो यहां पर जैसे नदी शद्ध है, तो सारी नदियों का भाव उससे हमें मिलता है, तो नदी को हम चुनेंगे. इसमें देखें, लिंग कितने प्रकार के होते हैं, यह बताना है, तो जैसे इंग्लिश में आप जिंटर पढ़ते हैं, तो अब यहां पर देखेंगे, यहां पर फिलाल हम दो कुछ उनके आगे बढ़ेंगे. इसमें से शुद्वर्तनी का चेहन करना है, आविश्कार किसी वस्तु का होता है, अब जामते हैं पहली बार, तो उसको किस प्रकार से आविश्कार को शुद्रूप से लिखेंगे, तो विकल्प B में जो लिखा है, यह सही होगा. एक शब्द है हमारे पास विधी, इसका विलोम बताना है, तो विधी मतलब कि कानूनी रूप से या फिर किसी भी चीज़ का एक विवस्ता है, एक ढंग हो, एक प्रडाली हो, उसको विधी कहते हैं, यानि कि जिस चीज़ की करने की अनुमती दी जा रही है, लेकिन वहीं उसके विपरीत निशेद वर्ड जो होगा, यानि कि वैसा कुछ करने के लिए मना ही हो, तो विधी का विलोम हमारा निशेद होता है, अगला शब्द है स्वतंत्र, इसका विलोम बताना है, स्वतंत्र मतलब आप आजाद है, अगर आप किसी के अधीन है, तो आप मतलब तंत्र शब्द को इस्तेमाल करते हैं, अगला शब्द हमारे पास है, एक शब्द बताना है किसके लिए जो कहान जा सके, ऐसी कोई बात जिसको व्यक्त न कर पा रहे हो, आप कथन उसके बारे मना बना पा रहे हो, अग कथनी है उसको कहेंगे हम, विल्प सी, अगला हमारा निर्वासित इसमें प्रत्य बताना है मूल शब्द हमारा इसमें क्या है निर्वास ठीक निर्वासित तो इत्प्रत्य इसमें लगा हुआ है अगला है जलज शब्द किस प्रकार का शब्द है एक तो देखिए जल धन ज इसे मिल करके बना है जलज जो की कमल के बारे में भी इसको हम इस्तिमाल करते हैं तो होता हो क्या रहा है ऐसे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बने होते हैं तो यो गुरूर शब्द हमोने कहते हैं जो किसी अन्य शब्द का बहुत कराते हैं ठीक, तो भी कल पस्नी को चुनेंगे इसमें तद्सम शब्द को बताना है ठीक है, तो जैसे ग्री का हमारा तद्बा होता है घर है तो तद्सम ग्री होता है उसका अगला है थोड़ा जानने वाला कोई व्यक्ति हो जिसको किसे भी चीज की कम जानकारी हो ठीक है तो ऐसे व्यक्ति को हम कहते हैं जो है अलपग्य ठीक और जो सब कुछ जानता हो या बहुत कुछ जानता हो वो बहुग यह, हाना, सब कुछ जानने वाला सरवग यह, यह सब शब्शब्द होता है तो इसमें देखे, D-Vical हमारा correct है अब कुछ computer के questions को देखेंगे, personal computer कि स्पीड़ी से संबन देता है हमने generations एक से लेके 5 तक की बता रखी है, इसको पढ़के जाईएगा तो personal computers जहां से हमारे यह, प्रॉपर डेस्टॉप और यह, लाप्टॉप वगरा इंट्रोड्यूज होने स्टार्ट हुए यह सब 4th generation है अगला देखे, निर्वात ट्यूब का उप्योग कब हुआ तो हमने पहले भी बताया है, जैसे 5 generations के ने बात की computer की तो processing, या कहले जै main processor के रूप में, जो हमारी technologies में use हुई तो पहले generation में निर्वात ट्यूब है न, जो कि सबसे पहले 1904 में डेवलब हुआ पहली बार यह भी fact ध्यान रखिएगा तो लेटर ओन, इसको 1945, 1905 के मद्दे जो first generation computers बने वो सब vacuum tube आधारित थे, ठीक है second generation computer हमारे transistor पे आधारित थे, third generation computer हमारे integrated circuit यानि जो IC chips है उस पे आधारित थे fourth generation जो है microprocessors पे आधारित है, ठीक है fifth generation किस पे आधारित थे जरा यह आप comment करके बताईए पहला विद्दूत computer जिसका नाम था ENIAC, इसको किस में बनाया था तो जो है सबसे पहली बार ENIAC को unveil किया गया, है न, 1946 में इसको भी ध्यान रखना है J. Presper Eckert और John W. Motchley, ठीक है, विकलप C में इनको इसका श्रेज आता है बनाने का, ENIAC का कई बार full form पूछ लेते हैं कि क्या होता है, ठीक है तो electronic, numerical, integrator and computer, ठीक, इसको भी ध्यान रखना है Computer शब्द हमारा जो है, compute से मिल करके बना है, तो compute का मतलब क्या होता है सबसे पहले जब इसका कहले जए development किया गया तो गड़नाओं को करने के लिए, बहुत लंबे-लंबे जो calculations होते थे जो human brain के बसकी बात नहीं है, उन सब परपस से किया गया तो calculation जो है न स्रीविकल, compute का मतलब calculate करना, गड़ना करना अब है कि पहला computer किसके द्वारा बनाए गया था, father of computer के रूप में भी जानते है इनको कौन है, Charles Babbage, ठीक तो जड़ा ये बताईए कि जो इनके द्वारा computer बनाए गया था, वो किस वर्ष में बनाए गया, जड़ा comment करिए तो ब्लेज पास्कल किस अदेश के गड़े तक ये थे, ठीक, computing की दुनिया में इनका भी काफी नाम popular है, और अगर बात करें तो ये जो है, फ्रांसी सी थे, ठीक है, option D भारत में निर्मित प्रत्वा में सूपर कंप्यूटर को क्या नाम दिया गया है, ये शायर हमने पहले बता रखाए आपको कि हमारे सूपर कंप्यूटर की जो सिरीज है, वो परम नाम से है निमने लिखित प्रकार के कम्प्यूटरों में से सरवादिक शक्ति-शाली कौन सा है तो शक्ति-शाली in the sense की एक particular unit of time में सबसे ज़्यादा calculation data की कौन सा computer कर सकता है बाकि ये movie देखना, गाने सुनना ये सब नहीं है computation के reference में की हर second या हर minute कितनी data को कोई computer process कर रहा है तो उस reference में सबसे ज़्यादा जो popular है कौन से हमारे super computers अब इसी में एक चीज़ ये भी जानते रहे है कि इस समय विश्व में जो सरवादिक शक्ति-शाली super computer है उसका क्या नाम है? frontier, ठिक, और किस अदेश का है? USA का, इसको भी ध्यान रखना है इसके बाद दूसरे number पे भी अगर मान लिजे पूछते हैं तो Fugaku नाम है उसका, वो किसका है? Japan का mainframe या super computer में access करने के लिए जो user है उसको अक्सर किसका उपयोग करना पड़ता है तो super computer बिसक लिए कोई छोटा computer नहीं होता super computer का इसमें कौन सा उदारण है, ठीक है? तो यहाँ पर जो तीन नाम लिखें या तीन के तीनों ही हमारे super computers हैं एक बार जो top 10 विश्व के super computers हैं उनकी list सर्च करके देख लिजेगा और अभी दो हमने आपको बताई दिये थे तो इसी के साथ यहाँ पर इस वीडियो का हमने complete किया है सारे questions को देखें फिर से और reasoning के questions को प्लीज प्रैक्टिस कर लिजेगा हम इसको continue करेंगे एकले वीडियो में तब तक लिए नमस्कार, जैहिंद